नमस्कार, सलाम, मैं हूँ मुकुल सरल। हिमाचल के चुनाव का दिन आ गया है। शनिवार को यहाँ अड़सठ सीटों के लिए वोट पड़ेंगे। क्या जनता राजनीतिक दलों, खासकर मौजूदा सरकार के वादों और दावों पर यकीन करके वोट करेगी, या फिर विपक्ष के वादों पर, या फिर जनता के अपने कुछ मुद्दे हैं वो उसको लेकर वोट करने जा रही है? आज Chunav Chakra में हम इसी पर चर्चा करेंगे। मेरे साथ हैं स्टूडियो में मेरे साथी हिमाचल के दौरे से लौटे रविशंकर दुबे और हिमाचल की राजधानी शिमला में मालविका सिंह। तो शुरुआत में जल्दी से हिमाचल के सीटों का गुणा गणित देख लेते हैं और उसके बाद शुरू करते हैं चर्चा।
पिछले कुछ सालों में भाजपा और कांग्रेस को बारी बारी से हिमाचल की जनता ने कितनी सीटों पर जिताया है, देखते हैं। विधानसभा चुनाव 2017 की बात करें तो भाजपा को 44 सीट मिली थी, कांग्रेस ने 21 सीटें जीती थी, CPIM के खाते में एक सीट आई थी और अन्य को दो सीटों पर जीत मिली थी। वहीं 2012 विधानसभा चुनाव की बात करें तो भाजपा ने 26 सीटें जीती थी, कांग्रेस के हाथ 36 सीट लगी थी, एचएलपी ने एक और अन्य के खाते में पाँच सीटें आई थी। विधानसभा चुनाव 2007 की बात करें तो भाजपा ने 41 सीटें जीती थी, कांग्रेस ने 23, बीएसपी ने एक और अन्य ने तीन सीटें जीती थी। विधानसभा चुनाव 2003 की बात करें तो भाजपा के खाते में 16, कांग्रेस के खाते में 43, एचवीसी के खाते में एक, एलजेएनएसपी के खाते में एक, एलएमएचपी के खाते में एक और अन्य के खाते में 11 सीटें आई थी।
तो रवि, सबसे पहले शुरुआत बातचीत की आपसे करते हैं। आप हिमाचल के दौरे से लौट कर आए, बहुत सीधा सवाल, आपने क्या देखा?
तो हिमाचल में अगर सीधे अगर तौर पर हम बात करें कि भाई मुद्दे क्या चल रहे हैं या कौन सरकार में आ रहा है, तो इसको इस तरह से समझ सकते हैं कि समस्याएँ जो हैं वो अथाह हैं वहाँ पर। आप चाहे सड़कें ले लीजिए, पानी ले लीजिए और सेब के बागानों में काम करने वाले किसानों की समस्याएँ ले लीजिए, उनके जो खाद, उनके जो जाल होते थे उन पर सब्सिडी ख़त्म करना ले लीजिए, छात्र संगठन चुनाव को ख़त्म करना ले लीजिए और तमाम ऐसे मुद्दे हैं जिनसे जनता जूझ रही है। अब एक बार लेकिन अगर इन मुद्दों से दूर हट करके अगर एक बार आप फिर देखें कि भाई वही पैटर्न चलता रहेगा जो अभी तक हिमाचल प्रदेश में चलता आया है कि हर पाँच साल पर एक सरकार बदल जाती है, तो ये भी एक अपने आप में बड़ी चीज़ है कि सरकार बदलेगी या नहीं बदलेगी? क्योंकि भाजपा दावा कर रही है कि हम राज नहीं रिवाज बदलने जा रहे हैं और हम फिर से सरकार दोहराने जा रहे हैं। तो कांग्रेस के लिए कहा जा रहा है कि भाई उनके पास कोई नेता नहीं रह गया है। अब वीरभद्र सिंह एक नेता थे उनके, अब उनके पास कोई बड़ा चेहरा नहीं है himachal pradesh में, तो वोट किसके किस आधार पर दिया जाएगा। हालांकि उनके बेटे चुनावी मैदान में हैं और कांग्रेस पार्टी ने उनकी पत्नी को एक चेहरा बनाया है, हालांकि वो चुनाव नहीं लड़ रही हैं, लेकिन फिर भी एक उनका चेहरा इस्तेमाल किया जा रहा है कि भाई कांग्रेस की तरफ से कोई बड़ा चेहरा है, लेकिन जनता के बीच में वो शायद वो मैसेज नहीं दे पा रहे हैं जो वीरभद्र सिंह की तरफ से दिया जाता था। लेकिन मुद्दे बहुत सारे हैं, अगर ये मुद्दे वाकई में जनता को घर कर गए तो फिर पानी जैसा मुद्दा जो एक बेसिक, सबसे बेसिक चीज़ जो होती है पानी, उसकी इतनी ज़्यादा समस्या है himachal pradesh में कि मैं खुद रह करके आया हूँ तो मैंने खुद वहाँ पर पानी के लिए सर्वाइव किया कि जिस होटल में मैं ठहरा या जिन गाँवों में मैं गया तो वहाँ पर मैंने गाँव में तो लोगों को देखा कि लोग बहुत दूर दूर से पानी पीने के लिए लेकर के आते थे। जिस होटल में मैं ठहरा उन्होंने कहा कि भाई पैसे दे रहे हो ठीक है, लेकिन पानी सीमित खर्चा करना। तो एक ये मतलब इतनी बड़ी समस्या है अपने आप में कि इनका निदान कैसे होगा। शायद सरकारों को, सरकार राज बदलने से ज़्यादा इन चीज़ों को बदलना चाहिए कि भाई इनका निदान करना चाहिए।
हाँ, देखिए, जैसे पहले भी मैंने पिछली बातचीत में भी कहा था कि कोई नियम तो है नहीं कि भाई किसी को एक बार इन्हें और एक बार उन्हें।
जी।
दरअसल क्या होता है कि जनता की समस्याएं अथाह होती हैं और विकल्प उनके पास नहीं होता, तो बार बार इस उसमें सरकारें बदलती है।
जी।
वो सरकार बदलना एक संकेत होता है कि भाई हम आपके काम से संतुष्ट नहीं है और आप आइए और इन समस्याओं का निदान कीजिए। फिर वही वही करते हैं और जो पाँच साल नहीं रहते सरकार में वो बड़े बड़े वादे और दावे करते हैं कि हम ये आकर कर देंगे।
जी जी।
तो ये एक इस वजह से पैटर्न होता है, लेकिन ये पैटर्न बदलते भी रहे हैं और पैटर्न ये चलते भी रहे हैं।
बिल्कुल।
अब जैसे हमने कहा था कि एक बार तीसरा प्लेयर भी आया है, पर वो तीसरा प्लेयर अब न्यूट्रल है। अब वो तीसरा प्लेयर जो था आम आदमी पार्टी, वो हिमाचल के सीन्स में अब नहीं है।
तीसरा प्लेयर, हाँ, वो लगभग कहीं नहीं दिखाई दे रहा है।
तो आपने जैसे कहा पानी का मुद्दा, आपने आ, मैंने देखा पिछली रिपोर्ट आपकी आई, छात्र संघ छात्र संघ चुनाव के भी मुद्दे आपने उठाए, छात्रों की क्या समस्या है?
जी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। छात्रों की समस्याएं अगर कहें तो छात्र साफ तौर पे यही कह रहे हैं कि 2013 में चुनाव बैन कर दिए गए। अब जिस प्रदेश में बड़े-बड़े नेता छात्र संघ चुनाव से निकले हों, अब वहां पर अगर आप छात्र संघ चुनाव खत्म कर देंगे तो आपका जो लोकल लीडर है वो तो आपके सामने आएगा नहीं। इसका मतलब है साफ तौर पे आप अपने सब कुछ आप अपने केंद्र पर आधार निर्धारित कर देना चाहते हो कि अगर यहाँ के भी लोकल जो फैसले हों वो भी हाई कमान लेगा बैठ करके। तो ऐसे राजनीति नहीं होती। अगर आपको ज़मीनी मुद्दे समझने हैं तो आपको ज़मीनी स्तर का नेता चाहिए होगा और लोकल नेता चाहिए होगा।
तो अभी आपके पास और मुद्दे समझने आएंगे, क्या क्या चीज़ें हैं, जैसे सेब किसान की बात भी कही, वहाँ ओल्ड पेंशन वाला भी मसला है।
जी जी। जी जी।
आ, अभी मालविका के पास चलते हैं। मालविका, वोट पड़ने जा रहे हैं शनिवार को, किस तरफ जा रहा है चुनाव?
ये अब बोलना बहुत मुश्किल है कि किस तरफ जा रहे हैं। आप अगर कभी मतलब अब जाएंगे, जगह जगह जा रहे हैं, मुद्दे हैं, सब कुछ है, एंटी इनकम्बेंसी बहुत स्ट्रांग है, तो एक तरह से लोग बोल रहे हैं कि ये नेक टू नेक कंपटीशन है। पर इसका सबसे बड़ा जो लोग बोल रहे हैं कि ये नेक टू नेक शायद नहीं होता, प्रॉबेबली बहुत भारी मतों से कांग्रेस आती अगर उनके पास एक लीडरशिप होती। तो I think वो सबसे बड़ा जो लोगों के बीच में एक जो कमी जो बोल रहे हैं महसूस कर रहे हैं लोग, वो उस चीज की है। Secondly which is quite ironic, पहले कभी नहीं देखा है BJP की इंटायर सेंट्रल लीडरशिप जो इस बार है वो इस चुनाव में आ चुकी है। वो जगह जगह रैलीज कर रहे हैं, सारी 68 कॉन्स्टिट्यूएंसीज में रैली की है, सारी जगह गए, बड़े से बड़ा नेता छोटी से छोटी सभाओं में जा रहे हैं। तो इसकी दो मैसेजिंग लोगों के बीच में जा रही है। एक है कि a central leadership, you know, they care about the people and the problems of such a small state. But secondly एक मैसेज ये भी जा रहा है शायद इस गवर्नमेंट ने इतना काम करा नहीं है, so it has to rely on the central leadership.
जी, दोनों हैं, डबल इंजन जो है वो उसे दिखाना भी चाह रहे हैं। और कांग्रेस सिर्फ प्रियंका पर निर्भर है?
खड़गे जी और भी लोग आए हैं, सचिन पायलट, uh, जो सब बोल रहे हैं, जो सब जानना चाहते हैं, Rahul Gandhi ji he hasn't come, but I think यहाँ पे जो ज्यादा जैसे वीरभद्र जी के बेटे हो गए अब, who is also an MLA seeking re-election, I think he has also extensively traveled uh, other than Priyanka Gandhi. But इसके बजाय I think Priyanka Gandhi के सबसे ज्यादा रैलीज हुई है, but other than that Rahul Gandhi जिसके बारे में ऑपोजिशन भी काफी पूछ रहा है कि वो भारत भारत जोड़ो बाद में कर सकते थे या यहाँ से भी जा सकते थे, that has been a a thing.
नहीं, ये सवाल तो है ही। अच्छा, ये मुझे बताइए कि जनता क्या अपने मुद्दों पर पार्टियों को लेकर आ पाई, सरकार और विपक्ष दोनों को उस मजबूर कर पाई कि वो जनता के मुद्दे जो हैं उन पर बात करें?
एक तरह से ऑन सम स्कीम्स यस, जैसे ओल्ड पेंशन स्कीम पर इनके भी बहुत डाइवर्जेंट बयान आए हैं सब चीजों पे। जब चीफ मिनिस्टर जयराम ठाकुर जी ने बोला है, उन्होंने बोला कि मैं ये रेज करूंगा ओल्ड पेंशन स्कीम का मुद्दा प्राइम मिनिस्टर के साथ, जो सबसे बड़ा मुद्दा बन के आ रहा है सारी जगह, चाहे वो अपर हिमाचल हो, लोअर बेल्ट में हो, कहीं पे भी हो। पर साथ ही साथ अब इनके सेंट्रल uh, लीडर्स बोल रहे हैं कि ये you know they diverging also saying कि ये वीरभद्र जी लाए थे, तो उस तरीके से ये अभी कोई क्लियर वो नहीं है, बट एक मुद्दे आ रहे हैं सामने, चाहे वो BJP के उस पे आए, BJP को कॉर्नर करने के लिए आए, चाहे वो कांग्रेस ला रही है, चाहे वो नॉर्मल मतलब आम जनता बोल रही है।
आपसे एक मैं बात अभी अगले उसमें बात करूंगा, एक मुद्दा बड़ा है, महिला मुद्दा है ना, तो मैं इस पे आपके पास दोबारा लौटूंगा। अब मैं फिर एक बार रवि के पास चलूं तो रवि, जो आप ग्राउंड पर गए, आपने शहरी इलाके भी कवर किए और गांव में भी आप गए, तो जैसे आप सेब किसान वाला मुद्दा बता रहे थे, जो सेब बागवान हैं उनके एक एक चीज़ का खाद बीज, ये तो बड़ा ही रैक जो होती है जिसमें वो पैक करते हैं, जो जाता है ट्रांसपोर्ट है, वो सब महंगा हुआ है, तो उनके क्या मुद्दे हैं?
जी। जी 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 जी।
और जो बेरोजगारी एक मुद्दा है पूरे देश में, क्या किस तरह से वो हिमाचल को भी प्रभावित कर रहा है? तो सेब किसान और बेरोजगारी।
देखिए, बेरोज़गारी तो अगर पूरे देश में देखें तो देश के साथ साथ हिमाचल प्रदेश में भी एक बड़ा मुद्दा है, लेकिन इसी को अगर आप सेब से जोड़ करके देखें, क्योंकि भले ही हिमाचल प्रदेश के सिर्फ सात ज़िलों में सात ज़िलों में सेब उगाया जाता हो, उसकी खेती की जाती हो, लेकिन पूरे देश में 21% हिस्सेदारी है इसकी।
बेशक।
तो मतलब ये अपने आप में बड़ी चीज़ है। उसके बाद जब सरकार को पता है कि सबसे ज़्यादा रोज़गार जो है वो सेब उद्योग में या सेब के कारोबार में हिमाचल प्रदेश के अंदर पैदा होता है, इसके बावजूद जो सेब किसान हैं या सेब व्यापारी हैं या जो जो लोग भी सेब के बागानों में या सेब व्यापार से जुड़े हुए हैं, आप सोचिए कि जो स्टोर कर करे जाते हैं सेब, जो कोल्ड स्टोरेज में रखे जाते हैं, जो ए ग्रेड का सेब है उसकी कीमत भी एवरेज टू एवरेज जाकर के पचास रुपये मिल पाती है। और उस पचास से पचास मैं आपको शायद बहुत ज़्यादा बता रहा हूँ, और उससे भी नीचे चले आइए मेरे ख्याल से पच्चीस ती, पच्चीस तीस पैंतीस चालीस इस इस तरीके से। अब वही जाकर के उस सेब के दाम कंज्यूमर एंड पर साढ़े तीन सौ से चार सौ का हो जाता है।
बेशक।
अब जो बीच का गैप है इसका जवाब सरकार को देना पड़ेगा कि भाई वो जा कहाँ रहा है। इसके अलावा अब सरकार ना उनको फैसिलिटीज़ दे रही है किसानों को, व्यापारियों को कि आप अपना सेब मंडी तक ले जाइए। उस आ, किसान को उगाना है और ख़ुद ले जाना है, और इसके बावजूद मंडी में उनको बिल्कुल सुरक्षित दाम नहीं मिल रहे हैं, कोई दाम तय नहीं है।
और खुद ले जाने में एक सड़क बड़ा मैटर करती है।
सड़क ब...
आपने बताया कि सड़कों का हाल, वैसे तो एक हाईवे और उस तरह से प्रॉपर वे वो दिखा रहे हैं कि हम बहुत बड़ा, वहाँ लगातार पहाड़ टूट रहे हैं, वो सड़कें बना रहे हैं, पर गांव में सड़कों का क्या हाल है, किस तरह से लोगों की आवाजाही या शहर तक कनेक्शन उसका कैसे है?
जी जी। अभी अब जो इनका मैनिफेस्टो जारी हुआ है, इन्होंने कहा है कि प्रधानमंत्री ग्रामीण ग्रामीण सड़क योजना की बात की है कि हर गांव तक सड़क पहुंचाएंगे। पिछले साल भी इन्होंने कहा था, अब मेरे ख्याल से अगले साल भी यही कहेंगे। तो ये कहने की तो बात एक अलग है, लेकिन मैं खुद देख करके आया हूँ, भाई हिमाचल प्रदेश है, पहाड़ी क्षेत्र है, तो कोई बहुत बहुत चौड़ी सड़कें नहीं होती हैं, लोगों को निकलना होता है, दो गाड़ियाँ एक साथ निकलनी होती हैं। और ऐसा नहीं कि सिर्फ हिमाचल के लोग ही वहाँ ट्रैवल करते हैं, टूरिस्ट टूरिज़्म सबसे ज़्यादा है, तो बाहर के लोग वहाँ पर आते हैं।
सबसे ज़्यादा।
भाई अगर उनसे थोड़ी सी चूक हो गई तो मैं मैंने अपनी आंखों के सामने एक एक दुर्घटना देखी वहाँ पर। तो
एक तो सेफ्टी नहीं है सड़कों के किनारे, कोई लैंडस्लाइड होती रहती है, और फिर दूसरी ओर सड़कें बीच में बड़े बड़े गड्ढे हैं सड़कों में। को आ, अगर कोई भी गाड़ी वाला, अरे बड़ी बेसिक चीज़ चीज़ है, शायद कोई नहीं बात करता है इस पर कि बीच में एक गड्ढा है तो गाड़ी को ऐसे काट कर ले जाना ही होगा। तो अगर छोटी सी चूक कोई हो तो।
मालविका, मैं आपको एक मिनट रोकूंगा। मालविका, जो सड़क का एक मुद्दा है, सड़कें हम जब जाते हैं, मनाली तक भी गए, दिल्ली वाले खूब घूमने जाते हैं, शिमला जाते हैं, देखते हैं कि सड़कें तो खूब बन रही, पर पहाड़ भी टूट रहे हैं लगातार, और वो सड़कें कितनी ज़रूरी हैं या उन्हें बनाना एक पहाड़ से खिलवाड़ करना है।
सर ये बहुत ही ज्यादा अब, अब कोई और अगर अच्छे से इस पे बताए तो it's a very deep topic. पर यहाँ पे एक तो नेशनल हाईवे से जो कनेक्टिविटी है, जो आप जाएंगे मनाली, दिल्ली, शिमला, वो अलग होगा। वहां पे तो फोर लेनिंग प्रोजेक्ट्स हो रहे हैं, उनकी क्लियरेंसेस कैसे मिली है कैसे नहीं मिली है, इट्स ऑलवेज डिस्प्यूटेबल। पर जो अंदर विलेजेस के अंदर जहाँ सड़कें है या जहाँ तक पहुंचनी चाहिए, लिंक रोड्स जो जिन्हें बोलते हैं पहुंचाने के लिए, तो वो यहाँ के लिए ज्यादा इसेंशियल है इनसाइड द सिटी ऑल्सो, चाहे आप शिमला की बात करें, मनाली तो कहीं पे भी, बिकॉज ये थोड़ा ज्यादा हिली एरियाज है। लोअर बेल्ट में फिर भी पॉसिबल है कि आप बिगर वाइडर रोड्स कंस्ट्रक्ट कर पाओ, पर जो, और जैसे रवि बोल रहे हैं, आई एम श्योर <laughs> इनको तो काफी लोग ये कंप्लेन करते हैं कि ये जगह पैदल चलने के लिए बनी है, सड़कों के लिए नहीं बनी है।
तो इसी से जुड़ता है सवाल मालविका कि स्वास्थ्य सेवाएं जो हैं, अस्पताल हैं, एम्बुलेंस, हम उत्तराखंड की लगातार खबरें हमने यहाँ पढ़ी हैं, देखी हैं, हिमाचल से भी आई, कैसे कनेक्टिविटी हो पाती है जब कोई बीमार है, अस्पताल की सुविधा, एम्बुलेंस की सुविधा, ये सब मिल पाती है गांव के लेवल पर?
अलग अलग गांव में अ, अलग तरीक, अलग एक सिनेरियो मिलेगा। You right. I in fact अभी मैं चौपाल है, शिमला डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, कोई यहाँ से लगभग पचास कर किलोमीटर दूर होगा, वहाँ एक सीएचसी है, तो मैं उसके ऊपर कुछ रिसर्च करने वहां गई थी। तो जो सड़कें है, नॉर्म जो एक मेन रोड है वो आपको कनेक्टिविटी बेशक मिल जाएगी, पर क्योंकि वहां पे विलेजेस इतने दूर है, एक तो विलेजेस भी ऐसे स्पार्सली लोकेटेड है, सब साथ में नहीं होते, तो अब हर एक विलेज तक रोड पहुंचाना मुश्किल भी है, पर पहुंच भी नहीं रहे, तो काफी लोगों को लगता है कि इससे अच्छा हम पैदल चले जाए।
ये रोड पहुंचाने से बेहतर बना देना है ना, वहां वो स्वास्थ्य केंद्र छोटे छोटे बने हैं, नहीं बने हैं, उपकेंद्र, केंद्र, अस्पताल हैं गांव लेवल पर या नहीं पहुंच रहे, डॉक्टर हैं या नहीं?
अस्पताल है, सीएचसीज होते हैं, पीएचसीज होते हैं। सीएचसीज आप कहीं एक जगह पे आपको होंगे, डिस्ट्रिक्ट में जितने भी कॉन्स्टिट्यूएंसीज है आपको काफी सीएचसीज मिलेंगे, पर वहां पे कितना स्टाफ है, कितनी फैसिलिटीज है, उस पे सब कुछ डिपेंड करता है। अगर आप एक रोडू, किन्नौर इस एरिया से आएंगे तो आपको शायद एक सीएचसी बीच में मिल जाएगा, पर वहां पे भी फैसिलिटीज उतनी नहीं है।
इनफैक्ट जो सबसे ज्यादा केसेस इन सीएचसीज और पीएचसीज में आते हैं वो आते हैं रोड एक्सीडेंट्स के एरियाज में, और डिलीवरी केसेस बहुत आते हैं, but they don't have operation theatres, midwives की कमी है तो उनको रेफर करना पड़ता है। इनफैक्ट डॉक्टर्स तो बोलते हैं कि हम पहले से ही उन्हें अल्ट्रासाउंड के लिए बड़े हॉस्पिटल जाने को बोल देते हैं, चाहे वो शिमला में आईजीएमसी हो या कोई और हॉस्पिटल हो। तो इस तरह से लोग अभी भी रह रहे हैं, अभी भी यही सेम वे में आए जा रहे हैं।
हाँ, मुश्किलें तो हैं। महिलाओं वाला मुद्दा आया जैसे अभी, और हमने देखा पहाड़ पर, क्योंकि ये सब जगह है, पहाड़ पर महिलाएं बहुत मेहनती और सबसे आगे होती हैं।
जी।
और हिमाचल में भी महिलाओं ने पूरा, हमने देखा, कारोबार संभाल रखा है, सारे कामों में वो आगे हैं। पर महिलाओं का प्रतिनिधित्व जो उसमें विधानसभा में है वो उतना नहीं हो पाता। महिलाओं को टिकट नहीं दिए जाते, दोनों पार्टियां बहुत ज़्यादा टिकट नहीं देती और महिलाएं जीत कर भी नहीं आ पाती। तो महिलाओं का किस तरह से आप देख रही हैं उनकी प्रतिनिधित्व को लेकर, उनकी भागीदारी को लेकर?
एक जो सबसे आपके इसी से जुड़ता, इसी इलेक्शन का एक एग्जाम्पल ये है, जो मंडी में सिटिंग एमएलए ने अपनी डॉटर, BJP के सिटिंग एमएलए ने अपनी डॉटर को टिकट नहीं दिया, जबकि वो जिला परिषद से थी और उन्होंने काम किया है बहुत ज्यादा, और उन्होंने काफी ये बोला भी था कि actually she came out in the media and she said कि ये बहुत ही पिता अपने बेटे को ही आगे करना चाह रहा है, आप दिल्ली से टिकट ला सकते हो लेकिन वोट नहीं ला सकते। तो अब इसके कई रीजंस है, पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज भी दोनों पार्टीज की इसी तरह रही है कि वो मेल रिप्रेजेंटेटिव्स ज्यादा जा रहे हैं। आप बल्कि अगर देखोगे तो Himachal I think is the only state जो फाइव परसेंट विमेन रिप्रेजेंटेशन है विधानसभा में, एज अपोज टू सिक्स और seven percent in other states. तो अब ये तो पॉलिटिकल पार्टीज का भी है कि वो अपने अब किस तरह से अपनी विमेन रिप्रेजेंटेशन देना चाहती है।
चलिए, ये तो है ही, वही तो पर बार बार जनता जाती है, लड़ती है, सोचती है। पर आखिरी कमेंट आपका क्या होगा इस पूरे चुनाव, हिमाचल के चुनाव का एक कमेंट, आखिरी कमेंट?
अब ये देखेंगे कि बारह कल वोट हो रहा है, कितना टर्नआउट होगा। I hope लोग वोट करें। और जो सबसे अभी जो सबसे डिफिकल्ट लग रहा है कि कुछ एक एरियाज में बर्फ पड़ चुकी है, तो वहां कितने एक तरह से लोग वोट कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, that will be something to see, specially in Spiti, Lahaul area ठंड बढ़ रही है। जो बिगर टाउन्स और सिटीज होती है वहां तो जगह जगह बूथ होते हैं, चाहे लोकल स्कूल्स हो या कुछ, पर uh, जो बेसिकली जैसे डिस्ट्रिक्ट हो गई लाहौल, किन्नौर, यहाँ पे थोड़ा दूर दूर होते हैं, तो people have to travel and come. तो इन्हीं एरियाज में सबसे ज्यादा प्रॉब्लम भी होती है वोटिंग की। एक तो बर्फ मोटरेबल नहीं है, तो अब कितना लोग आ पाएंगे वो चैलेंज रहता है।
चलिए अब वोट होने दीजिए, फिर देखेंगे क्या जनादेश क्या है। अब आखिरी कमेंट रवि से भी ले लेते हैं।
जी।
इस पूरे चुनाव को आपने जो देखा, जो ट्रैवल किया, जो लोगों से बात की सड़कों पर, चाय के दुकानों पर, जो लोगों का एक मूड देखा, अब एक आखिरी कमेंट आपका क्या होगा इस चुनाव को लेकर कि लोग किस तरफ जा रहे हैं, बदलाव की तरफ वोट करने जा रहे हैं, वही मौजूदा सरकार वापस लेने जा रहे हैं, ये मतलब एक मूड क्या है हिमाचल का मूड?
हाँ, हिमाचल के मूड को हम कई तरीके से देख सकते हैं, क्योंकि एक तो ये कि अगर मुद्दों पे लोग जाएंगे आ, सरकार बदल जाएगी, कोई भी सरकार हो बदल जाएगी। अगर मुद्दों पे ही लोगों को वोट देना होगा तो फिर सरकार बदल जाएगी, क्योंकि जितने भी वादे होते हैं लगभग वो मेरे ख्याल से फोर्टी परसेंट भी पूरे नहीं होते हैं। और अगर जो परंपरा चली आ रही है या पाँच साल, हर पाँच साल पे बदलना है, फिर भी सरकार बदल जाएगी। इसके अलावा अगर एक जैसे लोग बोल रहे हैं कि वर्तमान में भाजपा की सरकार है और कांग्रेस उनके सामने खड़ी है, तो लोगों का कहना यह है कि भाई कांग्रेस के पास कोई नेता नहीं है, हम वोट देंगे तो किसके चेहरे पर वोट देंगे। तो उनके पास एक बची कुची चीज़ बचती है, मुद्दा। तो चेहरा तो हम्म
अच्छा, मुद्दे पर मुझे याद आया एक, जैसे हम पूरे देश में देखते हैं, हिमाचल में मालविका आपसे पूछूंगा ये कि क्या वहां भी कुछ हिंदू मुस्लिम काम किया या वो मुद्दा वहां नहीं है? मुद्दा वहां नहीं है।
यहाँ पे लार्जली ये मुद्दा अभी तक बना नहीं है, क्योंकि ए यहाँ पे मुस्लिम पॉपुलेशन है भी बहुत कम, माइनॉरिटी है लेकिन बहुत दिखा।
अच्छी बात, हाँ, वो डर नहीं दिखा सकते।
हाँ नहीं, लेकिन इंटरेस्टिंगली आपने पॉइंट आउट किया, इस बार BJP के मैनिफेस्टो में जरूर है वक्फ बोर्ड पे पूरी इंक्वायरीज होगी, जो कभी पहले नहीं आए है।
जी जी जी। चलिए, हम तो यही चाहेंगे कि हिंदू मुस्लिम जैसे मुद्दे ये सब गटर में फेंक दी जाएं, कूड़ेदान में फेंक दिए जाएं और लोग अपने मुद्दों पर, रियल मुद्दों पर, ज़मीनी मुद्दों पर जो उनकी समस्याएं हैं उन पर वोट करें। तो मालविका आपका और रवि आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो दोस्तों, आपने मालविका जो शिमला में है, लंबे समय से हिमाचल कवर कर रही हैं, उनकी बातें सुनी और रवि वहाँ घूम कर आए, देख कर आए चुनाव को, ये सब देखा, वोट पड़ने जा रहे हैं। अब देखते हैं जनता का फैसला या जनादेश किस तरफ जाता है और अगले एपिसोड्स में हम आगे भी बात करेंगे हिमाचल को लेकर भी और फिर गुजरात पर अब फोकस करेंगे अगले एपिसोड से, क्योंकि गुजरात में अगले दौर में चुनाव एक तारीख, एक दिसंबर और पाँच दिसंबर वो चुनाव होने जा रहा है।
जी।
फिलहाल शुक्रिया, धन्यवाद।